हेलो गाइज वेल्क बेक टो मैं यूटिफ चैनल गुर्ली इनाल तो टूड़े वेल टॉक अबाउट थर्टी एड टॉपिक ओफ में टो अगस क्यों का सीरीज हमारा आज का टॉपिक है डिस्क्राइब यूर एक्स्पिरियंस वेन यू चेंज यूर स्कूल और डिस्क्राइ को बॉल में अवरे विगा क चिंज है यू डिस्क्राइब और पर वहरे थे नियुक्त पाउलियोगा मीं तो अगे हैं क मददगार में उनीत देद बौर के घवेड़ें Vermont कौने बदे में यह श्पिरियोगार सक्राइब रदी एक्साइटिंग हो गया जिसको करने के लिए बहुत ताफले होते हो क्यों कर डिसकस करते हैं हमारा school is the first place where we form our best memories school एक ऐसी place होती है जहांपर हम हमारी अच्छी memories बनाते हैं and we make our best friends जहांपर हमारे best friends को भी बनाते हैं we identified ourselves who we are and what we can do हम वहांपर जाकर यह जान पाते हैं कि हम कौन हैं और हम क्या क्या चीज़े कर सकते हैं it is a place where we have spent our most valuable time in childhood यह एक ऐसी place है जहांपर हमारा बच्पन का सबसे मन पसंद जाफे सबसे अच्छा समा हम बिताते हैं teachers are next to our parents who leave no stone unturned to make us the best person we can be stone unturned का मतलब हो गया कोई कसर ना छोड़ना कि जो हमारे teachers होते हैं वो हमारे parents के बाद आते हैं जो कि कोई कसर नहीं चोड़ते हैं हमें एक अच्छा इंसान बनाने के लिए here I am going to talk about my first day at my school यहांपर मैं अपने स्कूल के पहले दिन के बारे में बात करना चाहता हूं this happened in my hometown जो कि मेरे ही hometown में हुआ था I got to listen to my mother and she told me how she was excited to send me to school मैंने अपने मदर से सुना उन्हाने मुझे बताया कि कैसे वो मुझे पहले दिन स्कूल बेजने के लिए बहुत ज़दो तावली थी I was a curious kid मैं एक बहुत अच्छा और समझदार बच्चा था and I always wanted to dress up and go to school और मुझे मेशा ही चाहिए था कि मैं अच्छे से त्यार हूँ और स्कूल जाओ I found wearing a uniform very exciting मुझे uniform पहनना बहुत ही ज़्यादार जाफिरेक का अच्छी चीज़ लग रही थी I remember every kid around me was not comfortable at school मैं देख राजा कि जो बच्चे थे मेरे आज़ पास school में बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रहे थी and some of them were crying and not letting their mother go home और वहां पर तो कुछ बच्चे ऐसे थे जो रो रहे थे और अपनी mom को mother को घर भी नहीं जाने दे रहे थी and I was the opposite मैं उन सबसे अलग था guy totally self assured मैं अपने आप से पुरा सहमत था मतलब अपने आपर depend था and chill on the first day और अच्छे से पहले दिन मज़े से वहां पर school पर गया था I made friends on the first day and shared my water bottle and snacks मैंने पहले दिनी ही दोस्त बना लिये और उनके साथ water bottle and snacks को share किया Our class teacher talked to us and made us speak our names हमारी class teacher ने हमारे साथ बात की और हमें हमारे नाम बताने के लिए कहा It was quite a nice day, बहुत अच्छा दिन था Our teachers made us so comfortable with them हमारे teachers ने उनके साथ बाशीत करने में हमें बहुत help गी and the school staff was that I started loving my school because of हमारे the school staff था उसकी वज़े से मुझे मेरा school बहुत अच्छा लगने लग गया My feeling was so good मेरी जो feeling थी बहुत अच्छी थी I loved my school, मुझे मेरा school बहुत पसंद था and I was so electrified to make new friends मैं बहुत जो से बरा होता की मैं ने-ने friends बनाऊंगा याँ बहर जाकर It was a wonderful day away from regular life at home ये बहुत ही अलग दिन था और बहुत अच्छा दिन था मेरी regular life जो की मैं घर पर बताता था उसते voted activities and I enjoyed all of them मैंने बहुत सार ये activities की वहाँ पर जाकर और उन सभी को enjoy किया मज़ा लिया उनका So my first day at school was an astonishing day तो मैं कह सकता हूँ जो मेरा पहला दिन था school में वो बहुत बढ़िया था तो ये था हमारा आज का cue card अगर आपको cue card अच्छा लगो तो like the video also subscribe my channel and hit the bell icon ताकि जब भी मेरी कोई नहीं वीडियो आती हो तो आपको इसकी notification मिल जाए also share my channel with your friends or family members so that I can explore more bye bye guys मिलते हैं next video में